अक्सर हम मन में प्रश्न पूछते हैं कि हमारी जन्म की राशि और जन्म का लगन, क्या यह दोनों हमारी ज़िंदगी पर बहुत प्रभाव देते हैं? जन्म की राशि के बारे में तो तकरीबन आप लोग फिर भी अपना मन पक्का कर लेते हैं कि इसका बहुत प्रभाव होता है, लेकिन दर्शकों, आपकी कुंडली में जो आपका लगन उदय हुआ हुआ है, यानी जन्म का लगन है और साथ ही जन्म की राशि है, दोनों मिलकर आपके व्यक्तित्व पर असर देते हैं। किस तरह का असर देते हैं, इसी श्रृंखला के लिए हमने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं जो अलग-अलग लगन और राशि के आपस के कॉम्बिनेशंस को मिलाकर है। उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। और आज उसी श्रृंखला में जोड़ने जा रहे हैं कि अगर व्यक्ति का कर्क लग्न है और राशि कुंभ है, कौन सी राशि? जन्म की राशि कुंभ है, तो ऐसे स्थिति में क्या होगा उनके व्यक्तित्व में? क्या ऐसी खास बात होगी जो सिर्फ उन्हीं में होगी और किसी में नहीं होती है? आइए देखते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, जब व्यक्ति का कर्क लग्न होता है और जन्म की राशि कुंभ होती है तो एक बात तो आपको समझ में आ रही होगी कि जन्म की राशि कुंभ होने के लिए वहाँ पर चंद्रमा का बैठना बहुत आवश्यक है। यानी दर्शकों, यहाँ पर आप इसे भी समझ सकते हैं कि लगन कर्क है और चंद्रमा जाके बैठ गए अष्टम भाव में, तो क्या सही में ज़िंदगी समाप्त हो गई? क्या सही में अब हमारे अंदर कोई काबिलियत नहीं रही? क्योंकि अष्टम भाव से तो वैसे भी डरते हैं। तो सारी बातों को दिमाग में रखकर ही आप इस बात को चलें कि यहाँ पर आपका व्यक्तित्व कुछ ऐसा हो जाता है जिसके अंतर्गत आप अपनी पर्सनैलिटी को ज़्यादा किसी को जताते या दिखाते नहीं हैं। इसे ऐसे मान के चलिए कि आपके मन में ये परिस्थिति हमेशा बनी रहती है कि हम क्यों ज़्यादा शो करें, हम क्यों सामने वाले को ज़्यादा बताएं, ज़रूरी तो नहीं कि वो हमारी सारी बातें जानें और पर्सनल बातें तो बिल्कुल नहीं बताएंगे। इसी कारणवश कर्क लग्न और कुम्भ राशि का ये कॉम्बिनेशन आपके व्यक्तित्व को थोड़ा सा सीक्रेट रख लेता है। और तो और दर्शकों, जो आपके करीबी होते हैं, पता नहीं वह भी करीबी हैं या नहीं, यानी बड़ी ही मिस्टीरियस पर्सनैलिटी बनाता है ये कॉम्बिनेशन। उसका कारण है दर्शकों, यह कॉम्बिनेशन आपके मन के अस्तित्व को बहुत ही उच्च कोटि पर ले जाता है। पर आप कहेंगे आचार्य जी मन तो दुखी ही रहता है, तभी तो उच्च कोटि पर ले जाता है, क्योंकि यह कॉम्बिनेशन आपको स्ट्रगल का चेहरा बहुत पास से दिखाता है।
यह स्ट्रगल तन का भी हो सकता है, मन का भी हो सकता है और धन का भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है तीनों हो, पर कहीं ना कहीं स्ट्रगल होता इतना ज़्यादा गंभीर है जिसके कारणवश दर्शकों कर्क लग्न और कुम्भ राशि के कॉम्बिनेशन वाला व्यक्ति बहुत कम उम्र से ही अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेता है, अपनी पर्सनैलिटी को स्ट्रॉन्ग कर लेता है। तभी तो मैंने बताया बहुत कम उम्र से ही यह व्यवहार में आ जाता है कि हम अपने बारे में हर किसी को जानने नहीं देंगे। यही कारण है दर्शकों कि कभी-कभी जब उम्र कम होती है, उतनी मैच्योरिटी नहीं आती है, तो ऐसी परिस्थितियों में मन यह करता है इस कॉम्बिनेशन के अंदर कि सामने वाले ने अगर हमें कुछ गलत बोला तो एक सेकंड भी ना लगाए उसको जवाब देने में। कहने का मतलब पलट कर जवाब देना तो आपकी व्यक्तित्व का बहुत बेहतरीन हिस्सा हो जाता है। बेहतरीन इसलिए कह रहा हूँ दर्शकों क्योंकि कर्क लग्न और कुम्भ राशि का ये जो व्यक्तित्व है ना, ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं बातों को समझता बहुत अच्छे से है, सामने वाले की पर्सनैलिटी को जज बहुत अच्छे से करता है, क्योंकि भांति भांति के अनुभव बहुत कम उम्र से देख रहा होता है। उसको बहुत तरह के धोखे मिलते हैं ज़िंदगी के अंदर जो बचपन से ही उसने अनुभव किए होते हैं। यह धोखा कभी-कभी नहीं, बहुत बार घर के अंदर के लोगों से भी मिलता है। जैसा कि अक्सर इंसान उम्मीद करता है कि मेरे घर के बड़े मेरा साथ दें, पर अगर आपका कर्क लग्न और कुम्भ राशि का कॉम्बिनेशन है, इसका मतलब यह रहा दर्शकों कि आपको अपने ही आप अपनी ज़िंदगी को दिशा देनी पड़ेगी, जिसे हम कहते हैं सेल्फ मेड पर्सनैलिटी। ऐसी परिस्थिति में आपका जो अनुभव है ना, वो बहुत काम आता है। लेकिन दर्शकों, ऐसी स्थिति में करियर को इस्टेब्लिश करने में दिक्कत भी आती है, क्योंकि देखिए ना, सब कुछ खुद ही करना है, खुद ही समझना है, खुद ही देखना परखना है, खुद ही काम करके देखना है उसमें क्या अच्छाई है क्या बुराई है, तो इसके कारण समय तो लग जाता है। यही कारण है कि इस कॉम्बिनेशन के व्यक्ति बहुत बार अपनी ज़िंदगी में करियर को बदलते हैं, या इसे ऐसे कहिए कि उनके रिश्तेदार उनके करियर्स को उंगलियों पे गिनते ही रहते हैं कि अब और कितना बदलोगे, लेकिन उन्हें नहीं फ़र्क पड़ता, पड़ना भी नहीं चाहिए, क्योंकि कौन सा वो रिश्तेदार आपकी सहायता करने आ रहे हैं। इसलिए इतना स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूँ कि कर्क लग्न और कुम्भ राशि का कॉम्बिनेशन आपको अपने बलबूते आगे बढ़ने के लिए बहुत हिम्मत देता है, पर जानता हूँ उसमें शुरुआत में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें होती हैं। इवन दर्शकों, आपके पर्सनल रिलेशंस में भी, जैसा मैंने बोला ना कि आप घर वालों से उम्मीद करते हैं पर उतनी उम्मीदें पूरी नहीं हो पाती हैं, ऐसे ही आपके पर्सनल रिलेशंस में भी आपको बहुत धोखे मिलते हैं। और अब आप सोचेंगे कि आचार्य जी, एक तरीके से लग्नेश भी तो अष्टम में चला गया, इसका मतलब हम इन धोखों को झेल नहीं पाएंगे। दर्शकों, सिर्फ लग्नेश अष्टम में नहीं है, कर्क लग्न का स्वामी अष्टम में है, जिसने राशि भी जीवन की बना दी कुंभ। इसका मतलब आप तो बहुत बड़े शॉक एब्जॉर्बर हैं।
पता ही नहीं लगने देते किसी को कि आजकल इन परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, आजकल ऐसी दिक्कतें चल रही हैं, आजकल इतनी परेशानी चल रही है। या ऐसे कहिए कि जेब में पैसे बिल्कुल नहीं हैं, लेकिन फिर भी अपने कॉन्फिडेंस का लेवल पूरा बना के चलते हैं। हाँ, एक और ख़ास बात होती है, लेकिन उसको बताने से पहले एक जानकारी देना चाहूँगा कि अगर आपके किसी करीबी व्यक्ति का कोई और लग्न है, कोई और जन्म राशि है, यानी लगन और राशि का कॉम्बिनेशन कोई और बन रहा है, तो उसके लिए आप हमारी उस प्लेलिस्ट पर आइए जो लगन और राशि दोनों के प्रभाव को मिलाकर वीडियोस दिखाती है। उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट के सेक्शन पर आइए, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आकर आप सीधा वहां पहुंच सकते हैं। ऐसे ही दर्शकों, मन में यह प्रश्न भी उठता है कि हमारी जन्मपत्री में तो बहुत सारे शुभ योग हैं, फिर फल क्यों नहीं दे रहे, आखिर कब मिलेगा हमें फल? या फिर हमारी जन्मपत्री में बहुत सारे अशुभ योग हैं, क्या सही में हमारी ज़िंदगी तरक्की की राह पर नहीं जाएगी? इसे समझने के लिए आप हमारी दूसरी प्लेलिस्ट पर आइए जो शुभ और अशुभ योग से संबंधित है। विस्तार से इसलिए बता रहा हूँ जिसके ज़रिए आप अपनी कुंडली का विवेचन खुद भी कर सकें, क्योंकि आपका ज्योतिष में रुचि तो बहुत है दर्शकों। चलिए उस पर पहुंचने के लिए भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स का जरिया मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा उसके अंदर। अब बात को आगे बढ़ाते हैं और मैं यह कहने जा रहा था कि कर्क लग्न और कुम्भ राशि वालों के अंदर एक बहुत बेहतरीन क्वालिटी होती है। जैसा कि आपने देखा और सुना इस बारे में जब मैं बता रहा हूँ कि कहीं ना कहीं ये अपने काम धंधे को बदलते बहुत हैं, लेकिन दर्शकों हर जगह पूरा डेडिकेशन देते हैं। आप इस गलतफहमी में मत रहना कि इसलिए काम धंधा बदल दिया कि हमसे नहीं हो रहा, ऐसा नहीं है। हर काम को बहुत ही अच्छे से सीख लेते हैं, चाहे उसका का खा गा ना आता हो, फिर भी हर काम के लिए तैयार, हर काम को सीखने के लिए तैयार। और तो और आप कहेंगे आचार्य जी ऐसा मिडल एज के बाद कहाँ हो पाएगा। गलतफहमी में मत रहना, कर्क लगन और कुम्भ राशि का व्यक्ति है, एज नहीं देखता सीखते हुए, चाहे बचपन हो, जवानी हो, मिडल एज हो, इवन ओल्ड एज हो। आप कहेंगे अब ओल्ड एज में सीख कर क्या करेंगे, ये तो आप ही सोचिए। कर्क लगन और कुम्भ राशि वाला के कॉम्बिनेशन वाला व्यक्ति नहीं सोचता, वो कहता है पता नहीं कब क्या काम आ जाए। इस परिवर्तनशीलता के साथ चलते रहना क्या कमाल का कॉम्बिनेशन बनाता है आपको। देखिए ना, ज़िंदगी में हम सब अनिश्चितता से डरते हैं, यानी अनसर्टेनिटी से घबराते हैं। हमें लगता है कल पता नहीं क्या हो जाए, पर कर्क लगन और कुम्भ राशि का व्यक्ति जो होता है ना, कॉम्बिनेशन मिलाकर, वो इसी अनसर्टेनिटी पे पूरी तरह से बिलीव करता है। वो कहता है सही में कल कुछ हो सकता है तो क्यों ना आज से ही तैयारी करी जाए, यानी भविष्य में झांक कर उन परिस्थितियों का अंदाज़ा लगाता है। किस चीज़ के आधार पर? उसी स्ट्रगल के आधार पर जो उसने बचपन से झेला। मैं फिर बोलूँगा, तन मन और धन तीनों की क्या आवश्यकता है, यह कर्क लगन और कुम्भ राशि का व्यक्ति वाला बहुत बारीकी से समझता है। इसी कारणवश दर्शकों, वो अपने परिवार को अपने कंधों पर उठाकर चलता है। इसे ऐसे समझिए, उम्र कोई भी हो, पालेगा वही अपने परिवार को, बस परिस्थितियां बदल जाएंगी। किस तरह से पालेगा? जब यंग होगा तब पैसा तो दे नहीं पाएगा, लेकिन अपने परिवार के लिए ढाल बनकर समाज में खड़ा रहेगा। उसके भाई बहन को कोई कुछ बोल के तो देखे, सामने वाले का सर तोड़ देगा लिटरली। यानी अपने परिवार का पूरा डिफेंस करना आता है जब कर्क लग्न और कुम्भ राशि का कॉम्बिनेशन आपका है। जब कमाना शुरू करेंगे तो कमाई का मेजोरिटी ऑफ हिस्सा अपनी फैमिली को देंगे, अपने पर नहीं खर्च करेंगे। लेकिन एक चीज़ है जहाँ पर फिर वो थोड़ा सा डिफरेंट व्यवहार करते हैं, वह होता है उनके वैवाहिक जीवन के बारे में। यहाँ पर वो अपना निर्णय खुद लेते हैं। इस कॉम्बिनेशन के कारण कॉन्फिडेंस तो आ चुका होता है, अपनों को भी देख चुके होते हैं और अपने के आसपास वालों को भी देख चुके होते हैं, अपने और पराई की परख देख चुके होते हैं। इसी कारणवश जब जीवन साथी का चयन करते हैं, चुनाव करते हैं, तब सिर्फ एक बात देखते हैं, मुझे क्या फ़ायदा होगा। फ़ायदा मतलब फिर वही प्यार में फ़ायदा चाहिए या फ़ायदे में प्यार चाहिए, जैसे चाहे समझिए, मतलब यही है। अब अपनी सोचेंगे, इसलिए शब्दों पे मत जाना। बहुत सोच ली दुनिया की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि घर वालों को छोड़ देंगे, उनका साथ तो देंगे, पर अब अपने जीवन की बारी है। इसी कारणवश बहुत डिले कर देते हैं कई बार जीवन साथी को चुनने में या चुनाव करने में, लेकिन फिर भी बिल्कुल जो अपने अकॉर्डिंग अपने लिए ठीक जीवन साथी हो उसका चयन करते हैं। और अगर कभी किसी ने इमोशनल होकर घर वालों ने ज़बरदस्ती शादी करवा दी, तो इस कॉम्बिनेशन का व्यक्ति कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। कहने का मतलब वो इस बात की परवाह नहीं करता कि कल को समाज क्या कहेगा कि हमारे पर डाइवोर्स का ठप्पा लग गया, उसे फ़र्क नहीं पड़ता। यही तो कॉन्फिडेंस है जो सही मायने में कॉन्फिडेंस है कि किस तरह से ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। यही कारण है दर्शकों कि इस कॉम्बिनेशन के व्यक्ति वाले को कहीं ना कहीं धन की परिस्थिति एक समय के बाद अच्छी होती है। मैं जानता हूँ धन बहुत खर्च करते हैं, इवन बर्बाद भी कर देते हैं अपनों पर, लेकिन फिर भी कमाई अच्छी करते हैं, अर्निंग अच्छी करते हैं एक समय के बाद, क्योंकि एक समय के बाद वो एक ही चीज़ पे कंसिडरेशन रखते हैं, मेरा जीवन साथी और मेरे बच्चे। उसके बाद सबको सेकेंडरी कर देते हैं जिनको पहले से प्राइमरी यानी प्रथम स्थान दे रखा होता है। इसके कारण ऑब्वियस सी बात है दर्शकों, लोगों को बुरा तो लगेगा। आज तक कर्क लग्न और कुम्भ राशि वाला व्यक्ति जिसको समय देता आ रहा है उसको समय देना बंद कर देगा, सब कुछ अपने जीवन साथी के अकॉर्डिंग करेगा, अपने आप को बदल भी देगा, क्योंकि बदलना तो उन्हें हर श्रेणी में आता है। यही तो बता रहा हूँ, परिवर्तनशीलता बहुत गहराई से है उनके अंदर। और तो और वो जो पर्सनैलिटी की सीक्रेसी थी ना, हर किसी को कुछ नहीं बताना, कुछ नहीं दिखाना, नहीं जताना, जीवन साथी के साथ खुल के बात होती है, लेकिन थोड़ी थोड़ी सीक्रेसी वहाँ भी चलती है, क्योंकि वे अपने परिवार के सदस्यों की कमियाँ अभी भी अपने जीवन साथी को बताना नहीं चाहते हैं। यानी सीक्रेसी तो मेंटेन करेंगे, अब चाहे पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो। ऐसे लोगों को थोड़ा सावधानी से कार्य करना चाहिए, अपने काम के सीक्रेट दूसरों को नहीं बताने चाहिए, चाहे आप ऐसे काम करें या वैसे काम करें। समझ गए होंगे आप। तो इसका मतलब सीक्रेसी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके दुश्मन आपके बिल्कुल बहुत करीब हैं। अगर उन्हें पता लगा कि आपकी अर्निंग कुछ ऐसे हो रही है या कुछ वैसे हो रही है तो फिर गड़बड़ कर सकते हैं वो लोग। इसलिए ज़रा ज़्यादा सचेत रहिएगा। ये बात इसलिए आखिरी में बताई कि आखिरी तक सब नहीं आते हैं, जो आ गए वो देख लेंगे, पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करेंगे और कमेंट ज़रूर करेंगे कि सही मायने में ये बातें कितनी आप पर अप्लाई हुई। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।